नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप सभी? आइए देखिए आज हम क्या कुछ नया सीखते हैं। तो बच्चों पहले ये बताओ कि आप सुबह उठकर ब्रश करते हो ना, या मंजन या दतून करते हो ना? क्यों करते हो भला? दांतों की सफाई के लिए। और खाना खाने से पहले हाथ भी तो धोते होगे। क्यों धोते हैं हम हाथ? हाथों की सफाई के लिए। तो बच्चों आज हम पढ़ेंगे पर्यावरण अध्ययन कक्षा तीसरी पाठ पंद्रह सफाई। पाठ शुरू करने से पहले बच्चों आओ तुम्हें जंगल की एक कहानी सुनाऊं। जंगल में आज बहुत चहल पहल थी। सभी जानवरों की सभा रखी गई थी। सभा क्या होता है? सभा में सभी लोग मिलके किसी समस्या पर चर्चा करके समाधान निकालते हैं। तो जंगल में ये सभा बरगद के पेड़ के नीचे रखी थी। ये देखिए, जैसे आम का पेड़, नीम का पेड़ आपने देखा है ना, वैसे बड़ा विशाल सा बरगद का पेड़ होता है जिससे जड़ें निकली हुई रहती हैं। और सभा में कौन-कौन आए थे? हाथी, शेर, सियार, लोमड़ी, भालू, बंदर। और कौन आए थे? हिरन, खरगोश, अजगर, मोर, सभी जानवर आए थे। सबकी सहमति से हाथी को सभापति चुना गया। सभापति यानी मुखिया। जैसे आपके स्कूल में आपके प्रधान पाठक आपके मुखिया होते हैं ना, वैसे इस सभा के मुखिया थे हाथी। तो सभा शुरू हुई। सभी ने बारी-बारी से अपनी परेशानियों को बताया और सबने मिलकर उसका हल ढूंढा। बारी जब खरगोश की आई तो परेशान खरगोश बोला, मेरा तो जीना कठिन हो गया है। भालू अपने घर का कचरा मेरे बिल के पास आके फेंक देता है और बंदर केला खाकर छिलका यहाँ वहाँ रास्ते में फेंक देता है। तालाब का पानी भी गंदा हो गया है। मैं यह जंगल छोड़कर चला जाऊंगा। हाथी ने भालू को देखा। डर कर भालू बोला, सभी जानवर तो ऐसा ही करते हैं, मैंने क्या गलती की? हाथी बोला, हाँ गलती तो हम सभी की है। तभी अचानक तेज आंधी चलने लगी और बारिश शुरू हो गई। सभा अगले दिन तक के लिए स्थगित कर दी गई। तो बच्चों बताओ तो अगले दिन हाथी ने क्या कहा होगा भला? सबने मिलकर इस समस्या का क्या समाधान निकाला होगा?
हाथी ने भालू और बंदर को समझाया होगा और सबने मिलकर जंगल की साफ सफाई की होगी। हम भी तो अपने आसपास की साफ सफाई करते हैं और साफ करने के बाद कचरे को कहाँ डालना चाहिए? कूड़ेदान या डस्टबिन में। और कूड़ादान कैसा होना चाहिए? ढक्कन वाला। बच्चों, साफ सफाई नहीं रखने से गंदगी फैलती है और गंदगी से बदबू आती है और गंदगी में कीड़े, मच्छर, मक्खी पनपते हैं जो तरह-तरह की बीमारियां फैलाते हैं। हमें यहाँ वहाँ थूकना भी नहीं चाहिए और खांसते और छींकते समय मुंह में रुमाल रखना चाहिए। ठीक है बच्चों? आओ बच्चों, स्वच्छ और स्वस्थ रहने के लिए कुछ और अच्छी आदतों को सीखते हैं। आपको स्कूल में हाथ धोना तो सिखाया ही गया होगा। रोज स्नान करना, ये भी अच्छी आदत है। नाखून काटना, अपनी वस्तुओं को उचित स्थान पर रखना ताकि समय पर चीज़ें मिल सकें। पीने के पानी को हमेशा कैसे रखना चाहिए? ढक कर, ताकि बीमारियां ना हो। हमें अपने आसपास पेड़ पौधे लगाने चाहिए और उनकी देखभाल भी करनी चाहिए, क्योंकि पेड़ पौधे हमें शुद्ध हवा देते हैं। हमें कुआं, हैंडपंप में बर्तन, कपड़े नहीं धोना चाहिए। ऐसा करने से बच्चों जमे हुए पानी से गंदगी फैलती है, कीचड़ हो जाता है, काई जम जाती है, जिससे पैर फंसने का और फिसलने का डर बना रहता है। जमे हुए पानी में मच्छर और कीड़े भी तो पनपते हैं जो बीमारियां फैलाते हैं। तो बच्चों, और भी कुछ अच्छी आदतें हैं, जैसे समय से सोना, सुबह जल्दी उठना, व्यायाम करना, बड़ों की बातें मानना, समय से अपने काम को पूरा करना आदि, है ना बच्चों? तो इस पाठ से बच्चों हमने सीखा हमें अपने घर और आसपास को साफ सुथरा रखना चाहिए। स्वच्छ और स्वस्थ रहने के लिए हमने कई अच्छी आदतों को सीखा। गंदगी से क्या-क्या परेशानी होती है हमने ये भी जाना। तो बच्चों, इस पाठ से आपकी जो समझ बनी उसके आधार पर आओ कुछ अभ्यास प्रश्न करते हैं। आपको सही उत्तर चुनना है। पहला है, हमें कहाँ थूकना चाहिए? दीवारों पर या थूकदान में?
हाँ, थूकदान में। दूसरा प्रश्न है, हमें कचरा कहाँ फेंकना चाहिए? कूड़ेदान में या सड़क के किनारे? बिल्कुल सही, कूड़ेदान में। तीसरा प्रश्न है, गंदी जगह पर बैठती है, मक्खी या मछली? हाँ, मक्खी, सही कहा। चौथा प्रश्न, गंदे पानी में पनपते हैं, मानव या मच्छर? बिल्कुल सही, मच्छर। पांचवा प्रश्न है, पेड़ पौधे हमें देते हैं, क्या देते हैं बच्चों पेड़ पौधे हमें? शुद्ध हवा या अशुद्ध हवा? बिल्कुल सही, शुद्ध हवा। बच्चों, अब आपके लिए कुछ गृह कार्य है जिन्हें आप अपनी कॉपी में लिखेंगे। पहला, आपके द्वारा किए जा रहे किन्हीं दस अच्छी आदतों को आप अपनी कॉपी में लिखेंगे। दूसरा, आपके पाठ्य पुस्तक के पृष्ठ क्रमांक साठ, इकसठ और बासठ में कुछ प्रश्न दिए हुए हैं, इन्हें आप पुस्तक में ही हल करेंगे। और तीसरा और आखिरी है कि आप अपने घर के अनुपयोगी वस्तुओं से कूड़ादान बनाएं और उचित स्थान पर रखकर उनका उपयोग कीजिए। तो बच्चों, हम सब मिलकर स्वच्छ भारत और स्वस्थ भारत बनाने की कोशिश करते हैं। धन्यवाद बच्चों।